पारशिवनी पुलिस सीमा में शुक्रवार की सुबह 12 बजे के आसपास बिटोली निवासी साहिल सदाशिव वारकर उम्र 14 साल खेत के पास बहते पानी के कैनल में हाथ धोने के लिए गया था। तभी अचानक साहिल का पाँव फिसलने से साहिल बहते नहर के पानी में बह गया, जिससे उसकी मृत्यु होने की घटना हुई।
प्राप्त जानकारी के अनुसार बिटोली निवासी साहिल अपनी बहन और मां के साथ खेत में काम करने के लिए गया था, जहां खेतीबाड़ी का काम कर हाथ धोने के लिए पास ही के कैनल पर हाथ धोने गया, पर वापस नहीं आने से वहां मौजूद बहन और मां चिंता करने लगे। आसपास खोजबीन करने पर साहिल का पता नहीं लगने से आसपास के लोगों को इसकी जानकारी दी गई। सभी और खोजबीन कर तलाश की गई, पर साहिल दिखाई नहीं देने से परिवार के लोगों में चिंता का माहौल पनपता जा रहा था। बिटोली के युवकों को घटना का पता चलते ही घटनास्थल पर लोगों का जमावड़ा बढ़ता गया। वहीं नरेश चौधरी और दिगंबर दिवटे ने कैनल का पानी उतर कर साहिल की खोजबीन की, तभी साहिल पानी की सतह पर मिला। तुरंत साहिल को पानी के बाहर निकाला गया, जहां साहिल मृत पाया गया। तुरंत पारशिवनी पुलिस को घटना की जानकारी दी गई। थानेदार हयुदय नारायण यादव को घटना की जानकारी मिलते ही दलबल के साथ घटनास्थल पर पहुंचकर पंचनामा कर साहिल को ग्रामीण अस्पताल लाया गया, जहां डॉक्टरों ने जांच करने पर साहिल को मृत पाया गया। पोस्टमार्टम कर शव परिवार के सुपुर्द किया गया। घटना की आगे की जांच पारशिवनी पुलिस कर रही है। बिटोली स्थित साहिल अपनी बहन और मां भाई के साथ रहता था। घर की माली हालत खराब होने से वह खेत के काम में मां और बहन का हाथ बटाने हमेशा जाया करता था। सभी का लाडला था। साहिल का दुखद निधन होने से बिटोली ग्राम में मातम छाया हुआ है।